हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Aparna Shinde from Junior Physics और आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हम देखने वाले हैं which is from the chapter rotational dynamics और वो है parallel axes theorem. यहाँ पे मैंने एक्सिस नहीं लिखा है बच्चों, एक्सिस लिखा है क्योंकि हम एक एक्सिस की बात नहीं करेंगे बल्कि एक से ज्यादा एक्सिस की बात कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे कंप्लीटली दो एक्सिस की बात करेंगे which are parallel to each other. और ये इंपॉर्टेंट थ्योरम इसलिए बच्चों क्योंकि इसके ऊपर आपके बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स के मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिपेंडेंट है। तो चलिए बिना टाइम गवाए हम थ्योरम को शुरुआत करते हैं। लेकिन बच्चों थ्योरम की ओर जाने से पहले मैं आपको ये समझाना चाहूँगी कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला हमने डिस्क्रीट पार्टिकल के लिए देखा था। डिस्क्रीट पार्टिकल मतलब मान लो कोई भी बॉडी मैंने ले ली और पार्टिकल का डिस्ट्रीब्यूशन अगर डिस्क्रीट है तो उसके लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला मैंने देखा था summation I goes from 1 to n M I R I square. M I R I square, I goes from 1 to n का मीनिंग ये होता है बच्चों कि पार्टिकल हम फर्स्ट से लेके nth पार्टिकल तक बात कर रहे हैं। तो ये फॉर्मूला हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा था। लेकिन मान लो यहाँ पे इसी बॉडी में अगर मेरा डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पार्टिकल कंटिन्यूअस है, डिस्क्रीट नहीं बल्कि कंटिन्यूअस है, तो यही फॉर्मूला चेंज हो जाता है बच्चों इंटीग्रेशन में। मतलब समेशन वाला साइन चला जाता है और इंटीग्रेशन वाला आ जाता है, जहाँ पे r square as it is into dm, where dm is a mass of a any particle और small particle, I can say small mass of any particle. So ये हो गया आपका integration formula for the distribution of a particle when is when there is a continuous distribution of particle, I will say. So continuous distribution of particle होगा तो इंटीग्रेशन वाला फॉर्मूला यूज करना है। और आज हम इस थ्योरम में कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पार्टिकल ही लेने वाले हैं, मतलब कुछ इस फॉर्मूला की बात हो रही है। तो हर जगह पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया के लिए हम ये सेकंड वाला इंटीग्रेशन वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। तो चलिए बिना टाइम गवाए we will go for the theorem. So theorem के लिए बच्चों डायग्राम इंपॉर्टेंट है, तो पहले हम डायग्राम निकाल लेते हैं। टेक अ रिजिड बॉडी जिसका शेप आप कैसे भी निकाल सकते हो, समझने लायक निकालो सिर्फ। ये हो गया आपका शेप। अब आपको एक एक्सिस ऐसे दिखानी है बच्चों की जो सेंटर ऑफ मास से पास होनी चाहिए। हर एक बॉडी का खुद का एक सेंटर ऑफ मास होता है। सेंटर ऑफ मास मतलब जहाँ पे पूरे बॉडी का मास कॉन्सेंट्रेट होना चाहिए। मान लो इसका सेंटर ऑफ मास कुछ यहाँ पे है सी पॉइंट पे, तो यहाँ पे अगर मुझे एक एक्सिस बतानी है जो पास हो रही है सेंटर ऑफ मास से, मतलब पॉइंट सी से, तो मैं कुछ ऐसा दिखा सकती हूँ उसको।
ये हो गई एक एक्सिस बेटा। अभी दूसरी एक्सिस मुझे दिखानी है जो कि है इसी को ही पैरेलल। एक एक्सिस हो गई बच्चों जो कि सेंटर ऑफ मास से पास हो रही है, दूसरी एक्सिस में यहाँ पे दिखाती हूँ जो कि एग्जैक्टली होनी चाहिए उसको पैरेलल। तो देखिए ये दो एक्सिस हो गए मेरे जो कि है एक दूसरे को पैरेलल। तो ऐसे मेरे पास दो एक्सिस हो गए। तो ये था पॉइंट सी जो कि है centre of mass of this object, और मैं बोलूँगी ये कुछ ओ पॉइंट था जिससे मेरी एक्सिस पास हुई है। तो अभी क्या है देखो, जो एक्सिस सेंटर ऑफ मास से पास हुई है तो उसके अराउंड अगर मैं बॉडी रोटेट करूँ तो इस तरह होगी, और इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम डिनोट कर सकते हैं आईसी से। लेकिन दूसरी जो एक्सिस है जो पास हुई है पॉइंट ओ से, उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम डिनोट करते हैं आई ओ से, या आई नॉट भी बोल सकते हो आप। तो बच्चों ये parallel axes theorem का एक टारगेट क्या है कि अगर मान लो आपको इस एक्सिस का मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है जो कि सेंटर ऑफ मास से गुजर रही है, तो आप इसका moment of inertia find out कर सकते हैं जो कि इसको पैरेलल है, which can be pass from any point. So हमें वही देखना है कि इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैसे निकाल सकते हो, मतलब ये आई नॉट कैसे निकलेगा ये हमें देखना है by parallel axis theorem. So चलिए बढ़ते हैं थ्योरम की तरफ। तो अभी देखिए बच्चों, I will show the necessary things in the diagram which we need for the derivation और प्रूविंग द थ्योरम। तो देखिए दो एक्सिस तो मैंने पैरेलल दिखा दिए, अब ये दोनों सेपरेटेड है कुछ डिस्टेंस एच से। तो इन दोनों में जो डिस्टेंस है वो कितना हुआ, एच हुआ। अब मैं यहाँ पे एक पॉइंट कंसिडर करूँगी जिसको मैं लेबल करूँगी डी, और ये डी पॉइंट जो है यहाँ पे एक पार्टिकल मान लो डी पॉइंट पे है, और उस पार्टिकल का मास है small D M. So this particle has a very small mass, और you can say very less mass, which we denote it by dm. अब ये जो डी पॉइंट है ये सी पॉइंट से हमें ऐसे दिखा सकते हैं, हम इसको कुछ इतने दूरी पे है, मतलब ये जो एक्सिस है जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया है आईसी, इस एक्सिस से कितने दूरी पे है डी पॉइंट, तो मैं बोलूँगी ये सी डी इतने दूरी पे।
उसी तरह ये डी पॉइंट आपके आई नॉट एक्सिस से कितनी दूरी पे है, तो मैं कुछ इसको ऐसे दिखाऊंगी, ये है ओडी इतने डिस्टेंस के दूरी पे। तो ये दिखाना भी बहुत इंपॉर्टेंट है डायग्राम में बच्चों। अब एक बार आपने दिखा दिया तो हम जैसे नॉमिनल टेंथ स्टैंडर्ड में कुछ अपनी तरफ से भी कंस्ट्रक्शन करते हैं डायग्राम में, वैसे मैं क्या करूंगी, डी पॉइंट से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करूंगी नीचे देखिए, और इसको भी एक ज्वाइन करूंगी, और इस पॉइंट को हम नाम देंगे बच्चों एन। सी ये कुछ हो गया मेरा डायग्राम कंप्लीट। अब इस डायग्राम में कुछ ज्यादा करना नहीं है हमें, ये तो हमारा डायग्राम वाला पार्ट हो गया। जैसे मैंने डेरिवेशन के स्टार्टिंग में या थ्योरम के स्टार्टिंग में बताया था कि moment of inertia when there is continuous distribution of particle, the formula for it is given by integration. तो अगर मान लो मुझे इस एक्सिस का फॉर्मूला लिखना है आईसी के लिए, the axis which is passing from centre of mass, तो आप कैसे लिख सकते हो? I is a moment of inertia, C means that axis is passing through center of mass. So I can write integration, right? तो हमें डी पॉइंट पे कंसंट्रेट करना है। ये डी पॉइंट आईसी मतलब ये सी पॉइंट से कितनी दूरी पे है, तो मैं बोलूंगी ये सी डी इतने दूरी पे, तो इसका आ जाएगा स्क्वायर बच्चों, और मास क्या है उस डी पॉइंट पे, डीएम। आप अगर रिकॉल करो तो हमारा फॉर्मूला था I is equal to R square D M. ये आर क्या था बच्चों, distance from the axis till the particle where it is situated. तो हम ये पार्टिकल तो हमारा डी पॉइंट पे सिचुएटेड है जो मैंने आपको सर्कल करके दिखाया है, और कितने डिस्टेंस पे है from this axis IC, it is C D distance. तो मैंने इसलिए ये फॉर्मूला ऐसे लिखा है, देखो बच्चों, तो आपको शायद समझ में आ गया होगा कि हम कैसे कर रहे हैं। तो सेम फॉर्मूला मैं फिर से दोहरा रही हूँ। देखिए हमें डी पॉइंट पे कॉन्सेंट्रेट करना है। डी पॉइंट ये जो सी पॉइंट से या जो एक्सिस है which is passing through centre of mass, उससे कितने दूरी पे है, तो उसके लिए हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला लिखना है। तो मैंने ये आईसी इज इक्वल टू लिखा, कितनी दूरी पे है सी डी, उसका स्क्वायर इनटू मास कितना है डीएम, जो कि सिमिलर टू दिस हो गया बच्चों। उसी हिसाब से हम लिख सकते हैं formula for the axis which is passing from point O, जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया है आई नॉट, या आप आई ओ भी बोल सकते हो, which will be integration of कितने दूरी पे है डी पॉइंट बच्चों, आई नॉट इस, इससे ये वाले एक्सिस से, तो मैं बोलूंगी ये है ओडी इतने दूरी पे। देखिए ये वाला मैं आपको कलर अलग कलर से दिखा देती हूँ, ये वाला देखिए बच्चों, ये इतने दूरी पे है D point from the axis which is passing through point O, तो मैं लिखूँगी OD square into DM. इसको हम बोल देते हैं इक्वेशन वन और इक्वेशन टू। इक्वेशन वन टू इसलिए मैंने मार्क किया क्योंकि ये आगे लगने वाले हैं। आप ये इक्वेशन टू को ही थोड़ा मैं आगे ले लेती हूँ। Equation two which is I naught is equal to integration of OD square. बच्चों ओडी स्क्वायर ध्यान से देखो, आप ट्रायंगल अगर देखोगे तो मैं आपको रेड कलर से ट्रायंगल को फिर से दिखा देती हूँ। देखिए पूरा ट्रायंगल, अभी थोड़ा सा फोकस कीजिए, ये पूरा ट्रायंगल देखिए। उसमें अगर मैंने पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई किया तो मैं क्या लिख सकती हूँ, ओडी स्क्वायर की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, so OD square can be replace by, मैं ऐसे लिख सकती हूँ क्या इसको, O N square plus D N square into D M. मतलब सिर्फ ओडी स्क्वायर की जगह पे मैंने लिखा है O N square into D N square by Pythagoras theorem, isn't it? अब एक बार ये लिख दिया तभी ध्यान से फिर से अपने डायग्राम में देखिए। डायग्राम की तरफ आप जब देखोगे तो ओ एन ये वाला पार्ट देखिए, ये देखो, इसको फिर से मैं आपको ब्लू कलर में दिखा देती हूँ। ये वाला जो ओ एन है, ये, ये ओ एन जो है ये दो पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, एक ओ सी है और एक सी एन है, बराबर है। तो मैं जहाँ पे ओ एन है वहाँ पे मैं ऐसा भी तो लिख सकती हूँ बच्चों, देखिए ये इक्वेशन कुछ ऐसा भी हम लिख सकते हैं, इंटीग्रेशन ओ एन स्क्वायर की जगह पे मैं कुछ ऐसा भी तो लिख सकती हूँ, O C square, O C plus C N the whole square plus D N square as it is into, ये पूरा ब्रैकेट बना देते हैं, इनटू डी एम। तो देखिए बच्चों इसी को स्प्लिट किया है मैंने इसमें। अब ये हो गई आपका स्प्लिटिंग वाला पार्ट। ये थोड़ा मैथमेटिक्स है बच्चों, इसमें ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, सिर्फ आपका ज्योमेट्री अच्छा हो तो it's very easy to do. तो ये हो गया आपका पाइथागोरस थ्योरम से। तो आगे बढ़ते हैं।
अभी आगे क्या करना है देखो बच्चों, एक बार ये हो गया तो ये वाला जो ब्रैकेट है इसको हम अप्लाई करेंगे A plus B the whole square वाला फॉर्मूला। तो आपको पता है A plus B the whole square का फॉर्मूला क्या आता है, तो A plus B the whole square is A square plus two A B plus B square. तो मैं यहाँ पे डाल देती हूँ I naught is equal to integration. Integration में हम इसको, मैं इसको अभी स्प्लिट कर देती हूँ। पहला आएगा O C square plus two O C dot C N that is two A B plus B square मतलब C N square plus D N square as it is. देखिए बच्चों, ये पूरा मैंने ऐसे कि ऐसे ही लिखा, फिर से रिपीट कर रही हूँ। ये वाला जो पार्ट है इस ब्रैकेट का, ये पूरा मैंने यहाँ तक स्प्लिट किया है और ये D N square as it is. तो ये हमने स्प्लिटिंग पार्ट किया है by A plus B the whole square के हिसाब से। अब एक बार ये हो गया तो अब देखिए आगे हम बढ़ते हैं। अब ध्यान से फिर से डायग्राम में देखना है हमें। अब देखना क्या है, देखिए ये जो C N square plus D N square, C N square plus D N square, मतलब मैं अभी फिर से आपको ब्लू कलर में एक ट्रायंगल दिखा रही हूँ, या ब्लू नहीं हम कुछ अलग कलर ले लेते, येलो वाला ले लेते अभी। ये देखिए, ये वाला ट्रायंगल देखिए, ये भी तो कुछ राइट एंगल ट्रायंगल ही है ना। अब ये राइट एंगल ट्रायंगल में बच्चों मैं अगर बात करूँ C N square plus D N square, तो by Pythagoras theorem C N square plus D N square, मतलब ये जो आपका लास्ट वाला पार्ट है ना बच्चों, ये वाला, ये वाला मैं आपको दिखा देती हूँ, ये वाला लास्ट का पार्ट बच्चों, ये C N square plus D N square अगर डायग्राम में देखो तो ये दो साइड का स्क्वायर है, which is equal to hypotenuse square by Pythagoras theorem. मतलब C N square plus D N square को ही मैं लिख सकती हूँ C D square. I hope आपको समझ रहा है बच्चों। तो इसी को ही मैं देखो कैसे लिखती हूँ अभी अगले स्टेप में। I naught is equal to O C square as it is plus two O C dot C N plus C D square. ये पूरे ब्रैकेट के बाहर मैं लगा दूंगी डीएम को। अब ये हो गया। आप क्या करेंगे, एक बार ये होने के बाद इस डीएम को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों, मतलब हर एक का इंटीग्रेशन डिफरेंट डिफरेंट लिखेंगे हम, तो थोड़ा सेपरेट करेंगे। अभी ये डीएम को हर एक टर्म के साथ मल्टीप्लाई करेंगे अंदर, तो चलिए मल्टीप्लाई करते हैं। So when will multiply it, क्या होगा देखो आपको क्या मिलेगा, integration of O C square into dm plus, यहाँ पे देखो टू कांस्टेंट है, टू को मैं इंटीग्रेशन के बाहर निकाल देती हूँ, O C dot C N into dm plus integration of C D square into dm. अब ये स्प्लिट इसलिए किया है बच्चों कि आप ध्यान से देखो तो O C square into dm, O C square, O C क्या है बच्चों, देखिए डायग्राम में, O C is the distance between two parallel axis जो कि है एच। ये देखिए बच्चों यहाँ पे डायग्राम में देखिए, तो ये है O C square is nothing but H. तो यहाँ पे मैं एच स्क्वायर हो गया आपका, तो यहाँ पे मैं कुछ ऐसा लिख सकती हूँ, ये ओ सी स्क्वायर हो गया एच या ओ सी हो गया एच, तो ओ सी स्क्वायर हो जाएगा एच का स्क्वायर, और एच क्या है, distance between two parallel axis, और डिस्टेंस मतलब ये कांस्टेंट हो गया जो आएगा आउट ऑफ इंटीग्रेशन, मतलब एच स्क्वायर को मैं बाहर निकाल दूँगी, अंदर रहेगा सिर्फ इंटीग्रेशन ऑफ डीएम। ये पहले वाले टर्म की बात हो गई बच्चों। सो यहाँ पे ये OC is nothing but H, तो मैंने यहाँ पे ओसी स्क्वायर को कर दिया एच स्क्वायर, और एच ये डिस्टेंस होता है तो ये कांस्टेंट हो गया है, कुछ ना कुछ तो डिस्टेंस होगा, तो हम इसको इंटीग्रेशन के अंदर नहीं डाल सकते, तो उसको बाहर डाल दिया मैंने। Plus two as it is बच्चों, फिर से यहाँ पे ओसी आया है। ओसी मतलब मैंने पहले ही बता दिया आपको, ओसी मतलब एच है which is distance between two parallel axis, तो उसको मैं पहले ही इंटीग्रेशन के बाहर निकाल देती हूँ, अंदर रहेगा C N into D M plus C D square into D M. By equation one देखिए C D square into D M क्या है, ये nothing but moment of inertia, that is IC, which is passing from moment of inertia of the axis which is passing through center of mass. अब बच्चों यहाँ पे फिर से देखिए integration of DM, integration of DM का मीनिंग है बच्चों, डीएम ये एक पार्टिकल का मास होगा आपके, इंटीग्रेशन का मीनिंग होगा होता है ये डीएम जो एक पार्टिकल का मास है, ऐसे सारे पार्टिकल के मास को आप इंटीग्रेट कर रहे हो, मतलब ऐड कर रहे हो बच्चों। तो सारे पार्टिकल को अगर मैंने ऐड किया सारे पार्टिकल के मास को, that is small DM, DM मान लो ये ऐसे बहुत सारी, ये मेरा बॉडी था, इस बॉडी में सारे डीएम डीएम ऐसे मास वाले पार्टिकल है, इन सबको मैंने ऐड किया मतलब इंटीग्रेट किया, तो मुझे मिलेगा total mass of the body that is capital M. तो यहाँ पे मैं इंटीग्रेशन ऑफ डीएम की जगह पे सिर्फ कैपिटल एम भी लिख सकती हूँ। तो यहाँ पे मैं लिखूँगी एम इंटू एच स्क्वायर, ये हो गया मेरे पहले टर्म। अब दूसरा यहाँ पे प्लस, यहाँ पे देखिए बच्चों integration of C N into D M, C N मतलब ये वाला पॉइंट की बात हो रही है, सी एन ये डिस्टेंस है। तो यहाँ पे क्या होता है बच्चों, ये जो सी एन वाला पॉइंट है, ये जो सी पॉइंट है, ये क्या हो रहा है, इट लाइज टू ओरिजिन, मतलब ये जो सेंटर, सेंटर, ये जो सेंटर ना आपके बॉडी का, या मैं बोल सकती हूँ centre of mass point where your centre of mass या your whole body mass is suppose to be concentrated. तो ये सी वाला पॉइंट क्या है, centre of mass of your body, और ये कहाँ पे आ गया है, ओरिजिन पे आ गया है, और ओरिजिन पे हमेशा आपका सेंटर ऑफ मास हो जाता है जीरो, इसलिए ये पूरा इंटीग्रेशन ये जो है ये हो जाएगा जीरो बच्चों। सो यहाँ पे मैं बोलूंगी, यहाँ पे मैं एक कॉर्नर पे लिख देती हूँ integration of C N into D M हो जाता है zero, because centre of mass that point lies to your origin, so your integration reduce to zero. अब बचा सिर्फ क्या, आईसी। आप इसको मैं थोड़ा सा रीअरेंज कर देती हूँ, ये वाला इक्वेशन जो हमें मिल गया है, तो इसको मैं ऐसा लिख सकती हूँ I naught is equal to I C plus M H square, और ये बन जाता है हमारा बच्चों by equation 3 the equation for parallel axis theorem, जो कि कहता है अगर इसका स्टेटमेंट आपको बनाना है तो इक्वेशन से ही बना सकते हो, that is moment of inertia of an object of any axis, any axis मतलब I naught. So moment of inertia of an object of any axis it's sum, sum देखिए plus sum of moment of inertia of the axis which is passing through center of mass मतलब IC, and product of mass and square distance between two parallel axis. ये हो गया आपका स्टेटमेंट। तो आपके इक्वेशन से ही बन जाता है बच्चों statement of parallel axis theorem. मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आ गया होगा। अगर कुछ डाउट्स है तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए बच्चों। नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं for perpendicular axis theorem. So if you like my video please like, share and comment. Thank you.